हेलो गाइज वेलकम बैक टू मै चैनल आज आमी के पणनाटे कर चाहूं तो पैरेमेसियम कवड आटम यह चै क्यों पैरेमेसियम अंतरगत को कॉमनिस्ट स्पीसीज कला है बन चाहूं पैरेमेसियम कवड आटम ठीक्छा यही तपाईले प्रीविएस वीडियो जरू एड़न वीडियो बनाएजी ना उसको रिक्वेस्ट मा यह पैरेमेसियम बनने वीडियो बन रहाँ ठीक्छा अब यह पैरेमेसियम कवड आटम बने को क्यों कॉमनिस्ट स्पीसीज हो क्यों क्यों को पैरेमेसियम को पैरेमेसियम को पैरेमेसियम परने पैरेमेसियम हो पैरेमेसियम के छा, microscopic छा, छिछा, microscopic बढ़नेको, which cannot be seen by our naked eyes, ठिक छा, अब एर, यह यह सिलियेट प्रोटोजोन भित्रप परछा, सिलियेटा, क्लास कुन परछा, ता सिलियेटा, यदी प्रिजन्स अब सिलिया छा वने, ते समाकी उन्च, they are said to be ciliate protosons, अनि ciliate अमा पनी in हरो एकदम special type of ciliate protosons अरू, that is holotricus अब हो लो tricus भने गो कियो दा, here ciliate भने पची किये चा cilia को presence चा जो के बायो cilia को presence भायो, अब जीलिया को presence चा तर अब हो लो tricus भने पची cilia हरू को length चाहे चा एकके नास्को छा रह पुरे बडी वरी युनिफर्म रूप मा डिस्ट्रिबूट बाचा बने को जो होलो ट्राइकस मींज सिलिया अरुको इच और एवरी सिलिया को लेंद के छा कमन छा एकसेट फर इस पोस्टेरियर एंड यो पोस्टेरियर एंड तीर मा चाहिए योटा गुछो जस्तो बस्टा के एकदम त्यो कपाल अरु एकदम योटा थमा गुछो पर्र बस्टा तेलाए कोडल टॉफ और इस पर्टो ना पुछो एले इंट्रोक्शन मा तरह ओ तो जो होलो ट्राइकस भने पाशि क्यो दोज इस आर दा प्रो जोंस इस प्रोजों जीस्ट प्रोजा विच चिलिया वूस लेंथ से उनिफर्म इडिस्टिबूटेद अल ओवर दा बडी ठीक चाह अव नुकला डाइमर्थीजम बने को दू योटा नुकलियस प्रिजेंट उन्छा यहां फिगर में ना सक्षा हो योटा मैक्रो मोलिक्यूल्स योटा माइक्रो नुकलियस ठीक चाब योटा अर्को माइक्रो योपन इस्ट्रोक्षर माए एक्स्प्लेण गर्शु डिटेल मा अहल अर्को बर्सेरिया ग्रूप योटा यहां इसमा के डिफरेंस चाब अर्येला माँ के उन्छा इलोंगेटेड फ़र्म मा जान एक्सको डाइगराम मेर तो कस तुछा इलोंगेटेड सेब को चाब भनेशी इसको ब्रेथ जती चाथ योटा लेंध को थी ठुलो बाशानी ले ओर अर्येला ग्रूप भरू मा चाहिए यो सबले थाव कुराओ इसिसस चाइटो फाइजी डाट वी टोकीं अलेक्षिं मा श्रक्शर मा पाटा शाऊं साइटो पाइजी नहीं को ऐले चाहिए योटी के बूज्ने गान दाखरी इस इस दे शेल अनॉल स्पाट जेल अनुल आरेलिया ग्रूप को अंतरगर परशन धा पाइसागे on the साइटोब आजी को पोजिशन काहाच्या?, लैत्राल साइड मा और अले शेड़ू Depending on how the ग्रूब को जहाएं कि छाईंगे था लाट्रोल स्टेट दीर, प्रिजेन्ट लूचंग, अब आमें के आपको बार में पोडा गोल्या है श्टugu पोजीशन को बार पैरा इमे सेंग को बार कुण ग्रूप मां पर सा अडा सकरेचों ग्रूप मा पाईने commonest species यह लाई वने इंचा paramecium caudatum है ना अब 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 इसको systematic phylum protozo, it is a kind of protozoans है ना characteristics में चार, class due to the presence of cilia है, लोकोमोटरी अर्गेंज को आधार मा cilia presence भागो कारण ले करदा इसको class के बायो ciliate आ परे हो तेसे जाए आउचा subclass, subclass holotrica, holotrica अगनी भने माईले holotracheus इन्यारको cilia present हुँँचा जसको कारण लेगादा यह कुण subclass के मा परे हो, holotricus मा परे हो, order के चा hymenostomadia हाइमेनी stomadia भने को के उन्छा ता यह दि वेंट्रल पोजिशन मा, वेंट्रल पोजिशन मा माउथ प्रिजेंट छा वने र इन्यारको well developed के चा बॉकल काविटी चा ते कारण लेगादा इन्यारको के बन्चा हाइमेनी stomadia, वेंट्रल पोजिशन र डर्सल पोजिशन मा, कन्फूजन चा वने, I have well explained in the video that is being displayed यह आई बने बटन मा क्लिक गरदा, उन्चा तेसमे एकदम र आमरे डर्सल र वेंट्रल पार्ट को छुट्या अगोश हो है यहां तोलो क्जून चेप्टो पार्ट वेंट्रल पार्ट वने, बुजियो? अंगोश धो EL यहां शीम्पल माच श्री ना माुश को ठागराम ठीकचा अब अले यहां यह उताँ डिप्रेसन होँचा अला राख साँ हुन्च तोलक को जो चेपटो भाग हुन्च त्यों कि वेंट्रल्प साइड भाग रा माथी को फुल्ल्य को भाग लेके वनने डर्सल पाट भाग हुन्च यो शंग ठाके एशको क्यारेक्टर अथ वा स्ट्रक्शर कंपेर करने सक्षाूं कि ठाके माथी शेप्ट हैंब चुए और के लिगा vean कान चीछ एंगा धिद्धेन कर भू कोई सब्सक्रण कोम कहा हैं मत्युई है ए फोनठ्रेहं कोई मचा चीछ होएद गचानि र सभीन कोई सब्सक्रणा फूलू कोई सब्सक्रल ख Choice ऑं लोकत्त मोर्म सब्सक्राय मा ओरल एरिया चा रो वेल डिफाइंड बॉकल काविटी प्रिजेंट भागो कारण लेगा दा योकुन ओडर मा पर चा हाई मेनो स्टो मैडिया ठीक चा अनि वेंट्रल पार्ट चे की हुँँचा चेप्टो हुँचा माथी पटी को का डोर्सल पार्ट इस तो सुन्निये को ह तेसे गर रहा है अज ये पार्ट को डिविजन करने हों दा खेरी यहां माथी पटी कर ला है बनीचा एंटेरियर पोजिशन यह ला है बनीचा पोस्टेरियर पोस्टेरियर ठीक चा एंटेरियर पोस्टेरियर है ना अब एंटेरियर पोस्टेरियर पोस्टेरियर पोजिश ये ती गुरा भूजियो है ना, सिस्टेमाटिक इस पोजिशन पनी भायो, अब आमी इसको habitat को कुड़ा गरों अब आमी habitat को केछा ता, इने अरू कस्तो खाल को organism हो, जुने आर चा केछा, फ्री लिविंग रॉ एक्वेटिक फ्रमा बश्चान, इने अरू पाथोजेनिक नेचर का हुदे ना, इने आर ना पैरासाटिक, इने अर फ्री लिविंग रॉ एक्वेटिक फ्रमा बाथचान, अन पॉंड भायो, water ditches भायो, dams भायो, तेस मा की होंच, water continuously flow भायराएगो देना, तेस तो ठामा की होंच, यो abundantly पाइंजा, water flow भागो एरी आर मा पनी paramecium codatum can be find out, तरह abundantly का पाइंजा बन्दा खेरी जाएं, इनी अरो, stagnant water मा बसचन, where there is, where there is greater supply of nutrition, greater supply of nutrition, यह रधा इन्फोसोरियल अर्गैनिजम्स की न होंच, को सोद न सक्षा, अबर टीक आनना वने वने, paramecium is fosorial, infosorial, और फोसोरियल इन्फोसोरियल तेस मा कन्फूस न होंच, इट इज इन्फोसोरियल, और इन्फोसोरियल को मीनिंग की हो, तो, they live in standing water, those organisms which live in standing water, where there is the abundant supply of the nutrients, तो पनी के बाटर निशके कोंच, तो dead and decaying matters बाटर निशके कोंच, ओके न, तो standing water मा प्रिजेंट बागो, dead and decaying matter जो nutrition होंच, तेसको यूज बाटर यो बसच, तो हालका और इन्फोसोरियल और इन्फोसोरियल और इन्फोसोरियल और तो, structure of paramecium, तो, structure of paramecium, यदि इसको shape को अधर में यह निवनधाँ थे, यो slipper जस्तो देहिंच, चपल जस्तो देहिंच, तेवर इस अउसो कॉल्द, slipper जपल निवनद दो, animal kill वहने को, it is a type of animal cell, which seems like a slipper, तिक चाकश हैंगी सेना, अब यदि आमीले ले लाई, कातना खोज इत इस नट बाइलाटरली सीमेट्रीकल यह उस्यमेट्रीकल शा हो कुण है सिमेट्री ने सो गर दे ना यह दि अधी तबाली मेरे सिमेट्रीको वीडियो एनुआ आज है आया बने बटन मा क्लिक गरनना होला अनि तेसभचाड़ी अब एक्षटर्नल स्ट्रक्चर को कुरा गरनी हों से खेली लेट्स टॉक अबाउट एक्षटर्नल स्ट्रक्चर इनेरको शेप कस्तर है शेठ स्लिपर ऐनिमल की लिगनीर की चछ स्थ अस्यमेट्रिकल ऐनिमल छ यत यहाद बहाई शेग्यो अब external structure मा सबसे पहला कुरा गरो oral group को बारे मा अब oral group भने को की हो है राई यो ventral side माल अगी भने सागे ventral side भने पिछ यहां तला तीर ठीक्चा यहां तीर यहां तला तीर के प्रिजेंट चाथ oral group प्रिजेंट भो एस तरी ठीक्चा अनि माले यो ड्रेंग लाई एस तरी देखायराचु ठीक्चा अन्दा खेरी अब यो एतार एता भो ठीक्चा यह लाई मानू के ओ oral group हो यहां के उंचा खाल्टो उंचा groove means खाल्टो ठीक्चा तो यो part भो के oral group there is this depression that is produced भो भो भनेंची ventral part मा ventral part मा के उंचा depression उंचा ते भी depression लाई के बनेंचा oral group भनेंचा ठीक्चा so this part is said to be oral group यह ना अनि यहां भीत्र गईरे जो यो funnel like structure बनेंचा रहे ता conical funnel जस्टो शेप बनाचा की से ना यो एस तरी conical funnel जस्टो शेप बनाचा ते हो conical funnel जस्टो शेप लाई की बनेंचा ते हो वीत्र को cavity लाई बनेंचा vestibule vestibule बने को की रहे चा था vestibule लाई चे की बनेंचा it is the conical oval conical funnel shaped structure conical funnel shaped cavity बनाबना cavity बने को अब यह लाई हामी मुख सांगा पनी कमबेर करने साक्षा हामी मुख लाई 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 ल पुबलर जस्तु स्ट्रक्चर छ, that tubular structure लाइ, yeah that tubular structure is called as cytopharynx, की बनीं च, शाइटोफेरिंग्स बनीं ज, ठीक च, साइटोफेरिंग्स तो इन यह बनीं यहां cytopharynx लाइ, यहां mouth आपन होच्च, जसले सय्तो फैरंग्स मां food in treat adjust करने काम करें उचो जसले यह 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 उटा ऐस थो खालक स्ट्रक्चर बनाचो मेले यना यह रहादा यह स्ट्रक्चर यह this structure यह स्ट्रक्चर को नाम हुँच साइटो स्टूम के ओदशको नाम, साइटो स्टूम ठीक्चा ता साइटोस्टोम लेक्टे संगपन कम्पेर गरना सगींचा इट इस अल्सो कम्पेर टु दा माउथ माउथ आफ पैरामेसियम साइटोस्टोम दाट ओपन्स हिंटुके साइटो फैरिंग्स जा यो तलमा चे के हुंचा प्स्टेरियर अन् तीर गर या याँ उटा ऑलो काविटीमा के फरिजेंट उनचा फूड ब्याक जा के प्रडुस उन्चा आइजेसान प्रोसीस अकरुंचा कश्टयोसरी इन्साय और को ओरल ग्रूप oral group लाई छे के का प्रिजेंट चा था ventral part को depression लाई oral group भनींचा that opens into a conical funnel shaped structure that is vestibule अनि त्यो चाहि का उपन जान चा था tubular structure जलाई वनींचा cytopharynx और cytopharynx ओपन गरना लाई योटा mouth जस्तो structure compare गराई चा जलाई वनींचा cytostome ठीक सागी से न cytostome यो के वाई आमरो oral cavity so अब यहाँ आरा अब यह लाई वनींचा so this oral group यहाँ तला लेग दियू आना oral group oral group plus vestibule plus cytostome plus cytopharynx is common आर तुगेदरली कालड आज it is called as the feeding apparatus of paramecium पंचा which of the following organs constitute the feeding structure of the paramecium paramecium को feeding यह वनींचा feeding structure feeding structure और apparatus आफ के paramecium codatum ठीक चा oral group plus vestibule plus cytostome plus pharynx is commonly called और तुगेदरली कालड आज के feeding apparatus ठीक चा यह ती गुरा बुद्जयो अब चे आमीं दोस्रो पाट दोस्रो एक्स्टरनल इस्ट्रक्शर जला के वनींचा cytophाईजी और इट इस अलसो कॉल्ड आज साइटो प्रोक्ट दुबे कुराई आब दाहने इट इस अलसो इट इस कॉल्ड आज साइटो फाईजी आज साइटो फाईजी और साइटो फाईजी और साइटो प्रोक्ट अब है राई साइटो फाईजी लाक्ये वनींचा कुने-कुने बुक मा पर्मानेंट सेल आनल स्पोट बन जाए तरह खासमा त्यो होई न यो स्पोट चाई जैले पनी कॉन्फाइंड हो जाए न तरह यो पर्मानेंट फॉर्म मा एनस कुरूप मा काम गर दे न ठीकचा इट इस कॉल्ड आज सेल आनल स्पोट चे बनन जागी जा सेल को आनल स्पोट जावट इजे शन प्रोसेस चाई त्यो चाई यो टा पर्मानेंट फिक्स पोजीशन होंचा तरह जैले पनी यो प्रिजेंट होंचा वनने जा चाईना कईले काई बंद पनी होंचा ते बरे एलाखे वनींचा टेम्पोरारी एनस अफ पैरामेसियम ठीक्चा यह रखे रहिशा त या जुन डिप्रेस्ट या बाठ जुन ओपनिंग निसकेगोचा जुन एस तो खालक स्ट्रोक्चर देहा चुनी दीज आर धी अन्डाइजेस्टेट प्रोड़क्ट्स ठीक्चा अन्डाइजेस्टेट प्रोडॉक्त रुचे काउंटर इजेस्ट आउट हुँचा था इजेस्टेट आउट थ्रू साइटोफाईज और साइटोप्रॉक्त ठीक चा अनि यहला के बनीचा सेल अनल स्पोट तरह यो कुनी-कुनी भुग मां पर्मानेंट सेल अनल स्पोट बन जाले पनी प्रिजेंट हुँए कुरा इना इज तरह इसको चाहिए अवा इंजेस्ट अथवा अन्डाइजेस्टेट फूद अनिकालना को लागी चेके घरनू परछ यही एनस यूज़ गरछ तो इज तक रिदियार पेलिकल को बारे मां एकके चोटी कुड़ागर हुआ तेसको लागी यहां नए डाइग्राम बननू पर चाहिए ना इसमा के देखाको चाहिए यूज़ उन यहां बटा निसकी गुछाने दीज आर सिलिया यहां मलिकी गरे को तो यहां बटा एती भाग काटे रा थाके तेसला एस तो सीधा पारे रा यहां लिया रा जूम इस् पाटिको यह सिलिया बन्दा यह ठाके चाहिए यह यह बटी वाला तेला के वनिंचा पेलिकल वनिंचा ठीक्छा एक्स्टर्नली इटीज कवर्ड बाई थीन तर एकदम स्टीफ लियर दाट इस पेलिकल रा पेलिकल को कमपोजिशन है ने होंदा खेर एसमा जेलाटीन यह चें अब माथी वाट भीवात भीवात ब्हुगाता एस तो देखी रा चाहिए यह बटी वाट एरदा खेर एक्डिक्यों है डेखिए देखिम चेह थीन चाहिए फेलिकलको ठीक्छा आनी पेलिकलको हरेक हग्जागुनल डिप्रेशन बाट यह जुन सेंट्रल चाहिए यह चे भित्रे बाट बिच्च देखी निस्के को यहां आउटर मा ठाके उटा गोलो स्पोर बनाया ठाके बैर निस्के को यहां जासते यहां रहता योब प्वाल बाट की गरे निस्के को यहां रहता यहां शीलिया कांँट निस्के को यहां लुट शीलियाया चे तयकीक से जासते चेला बनाया की जास अहना M अध्या अध्या स्पोर बल्लास्ट बनाया बनाया बनुट खिल्याश, पर्धार मेंग में आध्य। थीज आर दा शिलिया और अगई देखी दागो तेस्रो पटक भाए वहला शिलिया इनके शब प्यरमेसियम जाद केचा सबको साइज यह उटे चा र इनी अरको साइज यह उटे र यूनिफर्मली डिस्ट्टुपिटे रहता हरेक एक्जागोनल प्रोजेक्शन बाट यह ट्राइकोशिस्ट्स एक सिनमा इंटर्नल स्ट्रक्चर पढ़ने वेला बन्चो इसको बनी छुट्टे स्ट्रक्चर बन्चा ठीक्चा तर्थी को लागी इन्यों धाखरी माथी पट्टी स्पाइकलियर तलो पट्टी ग्रैनूलियर ठीक्चा जस्माचे एसमा अब युशको फंक्चन चै क्यो बन्दा खेरी यसले प्रे लाए प्रे आयो भने तेलाए अव अफेन्स रा डिफेन्स दूबै को लागी फाइट परो भने यो ट्राइकोशिस्ट एक्दम काड़ा जस्तो निकाल चा टाकी प्रे अरूल चाहिए आपनो वरी परे आयो तीन आलाए स्टिक इन फंक्चन पनी हुँँँच ट्राइकोशिस्ट मोडन अधले को वर्खर को रिसर्च ले के पता लागाये तो ट्राइकोशिस्ट इज श्टिक इन ने चार तो अधले यो एक्षिमा कुरा गरुछू पहला शीलिया कुरा शीलिया सब ले थाब आयो एसको लोकोमोट्री और्गेंज कियो cilia cilia के कारण लेगर दा इनियर को movement हुँँच रो cilia को movement यह उटा longitudinal axis र वर्टिकल axis दुबाई ती रखे हुँच डिफ्रेंट वाए पछे तिसके कारण लेगर दा यह कसरी घुमचा त इसरी घुमचा गे यह पैरामेशियम को लोकोमोशन हैंटा करी सीधा ज पुर्य और्गेंजम में जासतो एसरी घुमचा उंचा इसरी मुव हुँच यह उटाले शर्कूलर axis मा गुमचा और दीखा नहिंचा अर्कोले शीधा लग नयख एक्सेट्पे दूप्रोंच किरा ज़ले तई सेंशेशन को लाईग गरान जा यहां तला जुन यो ऊसरी च किने औस टूम कीने टूम किने निकाल रिए और स्पाइकोर कु आइके निया है डीने और提ू किसले को स्पाइकूसिश्ट मेन टुरा इक्सिर में और उच्ट Потा रिपीट से पाइक है जाल आट को स्पाइक है Our polar group opens into hollow cavity that is a vestibule hollow cavity also called as boccal cavity test rocky that opens into a tubular structure स्ट्रक्षा जला होनीच साइटो फैरिंग्स त्यों मंधा माथी के प्रिजेंटुछा माथ लाइक स्ट्रक्षा दैटिस साइटो स्ट्रोम अनि बाइर पट्टी बाट ओपनिंग निश्किंचा जावाट की होन्छा मात्रा एक्सक्रेशन अथवा अन्डाइस्टेट फूड ओरнов बारिशनों कायाम त्यों पोड्ट प्रव्र लिवन इसन को साइटो फाइज ऊसाइटो फाईजीका प्रट्ट ऐना अनस् तेशपषाडे के होन्छा सीलियाबच अनि अरका हुआ चुयाख्च पेलिकल और सीलिया चुल्या अउस्जकार मस्ट पवरहिं यो पीलिकल हो जस्मा के प्रिजेंच जेलाटिम प्रिजेंच तेस्मा धेरेयोटा घेग्जागोनल डिप्रेशनल प्रिजेंट हुँँच जस्कूब मीडल बाटकी हुँच परफुरेट गरेरा सिलियार हुँच इन्टर्नली सिलिया इस सपोर्टेट बाई बेसल बड़ी अल्सो कॉल्ड आज काइनेटो ब्लास्ट तेसला है चे कॉनेक्ट गरेकुँच युटा इस तो खालको फाइवर्स ले जलाए बनेचा काइनेटो स्टोम जले चाही सेंसेशन फंक्शन पनी के दिन चा सिलिया लाए इस काल्ड आज पेलिकल एती गुरापनी भाए हो है ना अनि या महिले कि न युब बिगरेर होता है न युब जान जानने बनागो कि न अंदाखेर इसको पोस्टेटरे एंड तीरा सिले आरू एकदम धेरे प्रिजेंट हुँचा सिले आरू को एकदम गुच्छा प्रिज इंटर्नल स्ट्रक्चर इंटर्नल स्ट्रक्चर से क्या हुँचा दुयोटा भाग मां डिवाइड गरना सकी हुँचा यो डॉटेट भन्दा बाइर पटी को जुन सानु पार्ट चा इटी सेट टू बी इक्टो प्लाजम अनि यो भित्रपटी को जती पनी ये रहा चा ते झाल भाग मामीली बनाया थे ठैके ट्रसवीको को सीश्ट के हुँचा दुयोटा हेग्जाञनल डिप्रेशन को बिच्चमा जुन स्पेस हुँचा तbeiter्री को जुन बेट् rays इडेशन निया इरिजिवा अथिभा प्रिडेटर आ चा बन्ने यह लाग अन डिईचार्ज अब यहारे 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 यह यह on discharge condition हमा इसको महीं च्याप प्रिजर्ट उनच अब यह अब यह उन्डिस्चार्ज कणिशन यह spike काँ डिफलाप और यह गोथे हो कि सीलिया को बेसल बड़ी लाई अथवा काइनेटी स्टोम बाटने की हुँँचा स्पाइक को डेवलाप हुँचा काइनेटी स्टोम लेके सपोर्ट गड़ेक हुँचा सीलिया पच्छी की हुँचा तिन्यारू पेलिकल को साइज जती धरे एग्जागोनल डिप्रेशन अधे अमा इस्पेस छोडे रखे हुँचा ट्राइकुशिस्ट को फर्मेशन हुँचा क्या बाट अता ट्राइकुशिस्ट को फर्मेशन इस फ्रम दी काइनेटो ब्लास्ट अथवा के वँचा तेलाई इटिज अल्सो कल्ड आज बेसल बड़ी ठीक जा आनि यहीं स्टिमूलस को रूप में यह की गर्षा ट्राइकुसिस्ट रिलीज गर्षा थिक्सा अब है रहा था यह की वायो पहला थाइली जास्तो थियो अब की वायो स्ट्रेटर फ़मा गाई तनके न तनके और तनके सके पचछी अब यह एती पाट से भित्रे हूं जा आणी यह जुन बेला दिस्टार्ज कंडिशन उन्छा इरिटेशन प्रवायो गरी सेके विछे घिस्टार्ज कंडिशन आव चानी पहिला के थो एक्सपोज थिया ना वित्रलूके गो थियो इरिटेशन प्रोवाइड गरे पची यो कियोंचे इस्पाइक्स है कियोंचे पेली कल बन्दा बाइर आई पुग छा ये थी गुराब बुझो है ना अणि अब इस पाची चाहें कती स्ट्रक्चर प्रिजेंट रे इंडाजम बने पच्छी इक्टोप्लाजम इज दिस एरिया शाए अम यामेले सेप्रेट गरे गाए खो सी जा लाइन लाइन डैस लिए दिए दिना आई थो डाइस कती चाह इंदो प्लाजम बहुआ। इंदो प्लाजम बाएं, भीत्र अधिया ब्हत्र हा यह प्लाजम ढ WOW बुमसी मत वहीं था। नजिटा जा लिएव भी։ अवह क्वकोरी कने हो को प्लाजम है। एंदो प्लाजम अलब इस नमीर plag hump उने टा क्वा Geor जोन अब आमी के शुरुगार हुं ता नुखलियस को बारे मा शुरुगार हुं न अथा बार नुखल अपारेटव है इhou ठुलो स्च्छा नूखल्या लाके हुरो क्या लाका वनिँदा ज़सी फिर्शल्याघा वके बनिँदा kidney safety structure हो यो macronucleae is kidney safety structure रह एले की गर्जा हो गर्जा ता it controls all the metabolic activities it controls all the metabolic activities की का गर्जा हो metabolic activities गर्जा हो रह इनले की अर्ग की प्रिजन उदाइना देर इस दा absence of nuclear membrane देर इस दाफैसेंस फे nuclear membrane nuclear membrane के चा absent चा के वायो nuclear apparatus मां दुयोटा nucleus सुन चा वोटा macronuclei और को micro nuclei तेसके कारण लेगाँ the paramecium is also called as heterokaryotic heterokaryotic बने पसे hetero means different and carotik means kya nucleus शाग मनना सके चा so it is called as heterokaryotic organism राओगी बना है थे characteristics मा it is nuclear dimorphism सोगर चा बने तो दुयोटा किसमग के चा nucleus युटा नुकलियोस को नाम हो मैक्रो अर्को को नाम हो मैक्रो ठीक जागी छहना मैक्रो मोलिक्यूद मा के जा there is the absence of nuclear membrane it controls the metabolic activities रा सेब कसतो चा kidney सेब को चा अब फार्मेशन को कुरा गर दाहरी मैक्रो नुकलियाई ती मिले के सोच रहा होला मैक्रो नुकलियाई gives rise to मैक्रो नुकलियाई तरह ठाके एसमा की हुँँचा उल्टो हुँचा अमाइटो टिक पहला सुरू ते इसको development को स्तरी हुँचा अमाइटो अमाइटो टिक डिवीजन बाटा हुँचा during the reproduction को बेरा की हुँचा इसको अमाइटो टिक डिवीजन हुँचा और के बाटा formation गर्षा माइक्रो नुकलियाई यो सानो माइक्रो नुकलियाई इस स्माल माइक्रो नुकलियाई गिव राइस तु दिस बिग मैक्रो नुकलियाई भाई, अमाइटो टिक डिवीजन अमाइटोटिक डिविजन युकर याद दाखे हो अब माइक्रो नुक्लिया गो कुरा गर दाखे हो यो के चाहे स्माल छा राउंड शेप्ट कोचा इट इज़ श्माल इज़ राउंड शेप्ट अईना अनी तेसर साड़ी इसले के कंट्रोल गर्छा इट कंट्रोल्स दा रिप्रोड़क्शन इट कंट्रोल्स दा रिप्रोड़क्शन अफ परमेसियम रिप्रोड़क्टिव अक्टिविटे तत्वा रिप्रोड़क्शन कले कंट्रोल गरने काम गर्छा macronucleia iallet control गरने काम गर्छा रह sic़ िना कंश्य Divine रहा माइोटिक प्र्द रहा है माइक्रोनुक्लbased कर चानी कलेवां MI MI याद राखता हुँँच ठीचा, कन्फिजन देने S मा M A छा So A बाट की हाँँच S मा M I छा, So Mitotic Division ठीचा, यो बाए हो कि आमरो Nucleus को बारे मा हैना, Nuclear Apparatus अब आमरो आँछ वैक्यूल्स दू योटा किसिम को वैक्यूल्स हुँच योटा, Contractile Nature को अचा और को, Non-Contractile Nature को अचा तिसको बारे मा कुडा करूँ दू योटा, वैक्यूल्स हुआ याँ आँछ तो, योटा, Contractile Vacuum योटा, के बाए, Contractile Vacuum रा, योटा, यो हरूँद जुन चाए, Non-Contractile Vacuum इन य़ो भायओ, food vacuole, इन यह भायओ, food vacuole, एन एदुवे, food vacuole, और इन यह भायओ, contractile vacuole, contractile vacuole, यह पनिके भायओ, contractile vacuole, आप पहला, contractile vacuole, को कुरा कराऊ, ठीक्सा, आँ, contractile vacuole, हरुछाई की, उन्षा, they have the capacity, नाम के शप्खे, contract when you see they have the capacity of contracting themselves here you have expanded you have expanded portion ko bela maa you have constriction process ko bela maa in here kye honcha contract contract equally contract when you relax relax when you contract contract relax contract relax sorry kye honcha yo yota position ko bela maa dekha ko here you expand sa wane isko side side ko yehla ke honin cha yehla ancha radiating canals maanin chae na this is called as radiating canals r yu canals haru chae jun bela bichcha ko portion expand huncha tiyo bela side side ko radiating canals haru kye honcha constrict bhaera jaancha yaha ra yaha bichcha ko portion cha kye bhae constrict bhaera ghae ho r side side ko kye bhae expand bhaera ghae ho yu bhae contractual vacuels so contractual vacuels ko function kye ho it helps in the osmo regulation osmo regulation maa help gaar cha and sometimes contractual vacuels also acts for the excretion process tehi carbon dioxide bhaera nikaal na process bhaena gyo kye ho isko laghi excretion process ho contractual vacuels aurko vayoh food vacuels jun chae kye ghar cha tha yo matrix just endoplasm maa kye ghar cha jasari clock ko sui ghum cha clockwise direction maa ghum cha kye ghum cha clockwise direction maa kye ghum cha so clockwise direction maa kye ghum cha yas maa cyclosis ghum cha the process in which the food vacuels are transported all over the body in k clockwise direction this process is said to be cyclosis that process is said to be cyclosis and food vacuels ko saath saath e yas maa different organelles jasthi mitochondria kapa particles charu in yaro pa ni kye ghar rao cha saangsa ngay ghumi rao cha yasthi gura bhujiyo so that is it for today guys aadakko lecture maa aam leke padeo the paramesium ko structure sa maa matra padeo hoi na bhanne pa chhi khaan dekhhi lye raha tha paela shuru aamile esko introduction liyoum thiksa tese maa sari systematic composition charu huye rho tese habitat tese maa sari extra structure eho tese external internal sub structure complete vahay next lecture maa we will be talking about locomotion locomotion ko chapter pa chhi in yaro ko in yaro le kashari nutritions mode of nutrition kashari linchab reproduction ko baare maa kura ghar cha have a wonderful day namaste